हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है स्नेहा सिंह और आप मुझे सुन रहे हैं Study with Sneha में। सो आज हम करने वाले हैं तेरह जनवरी की CurrentAffair. सो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 का आयोजन कौन सा मंत्रालय या विभाग या निकाय कर रहा है? ए, उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, बी, नीति आयोग, सी, वित्त मंत्रालय या डी, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय। तो आपका सही उत्तर है उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग। इसका विश्लेषण देखते हैं। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के तहत उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग डी पी I I T 10 जनवरी से 16 जनवरी तक स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का आयोजन कर रहा है, इसीलिए विकल्प ए सही है। स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक 2023 का उद्देश्य स्टार्टअप इकोसिस्टम के हितधारकों को शामिल करना और भारत में उद्यमिता एवं नवाचार की भावना को बढ़ावा देना है। 16 जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाने के लिए राष्ट्रीय स्टार्टअप पुरस्कार 2022 के विजेताओं का सम्मान समारोह आयोजित किया जाएगा। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 16 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि वर्ष 2016 में इसी दिन स्टार्टअप इंडिया अभियान का शुभारंभ हुआ था। आपको बता दें कि 108 यूनिकॉर्न के साथ भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है इकोसिस्टम है। आइए देखते हैं अब अपना दूसरा प्रश्न। राष्ट्रीय युवा दिवस किस प्रसिद्ध व्यक्तित्व की जयंती पर मनाया जाता है? Option A doctor B R B R Ambedkar, option B Bal Gangadhar Tilak, option C Aurobindo Ghosh या फिर ऑप्शन डी स्वामी विवेकानंद। तो आपका सही आंसर है स्वामी विवेकानंद। हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री ने कर्नाटक के हुबली में 26वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया। इस वर्ष राष्ट्रीय युवा महोत्सव 12 से 16 जनवरी तक कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में आयोजित किया जा रहा है। इस वर्ष इस दिवस की थीम विकसित युवा विकसित भारत है। आपको बता दें कि स्वामी विवेकानंद की जयंती को चिन्हित करने के लिए हर साल 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, इसीलिए विकल्प डी सही है। स्वामी विवेकानंद भारतीय इतिहास के सबसे प्रभावशाली नेतृत्वकर्ताओं में से एक थे, जो आज भी देश के लाखों युवाओं के प्रेरणा स्रोत हैं। हाल ही में चर्चित सोलेदार नामक स्थान किस देश में स्थित है? Option A Philippines, B Malaysia, C Indonesia या फिर ऑप्शन डी यूक्रेन। तो आपका सही आंसर है यूक्रेन। हाल ही में रूस के वैगनर समूह ने पूर्वी यूक्रेन के सोलेदार शहर पर नियंत्रण का दावा किया है, इसीलिए विकल्प डी सही है। सोलेदार दोनेत्स्क क्षेत्र में एक छोटा सा नमक खनन शहर है। इस शहर में रॉक सॉल्ट और जिप्सम की बड़ी-बड़ी खानें मौजूद हैं। इस पर रूस का कब्जा रूसी सैनिकों को पास के रणनीतिक शहर बखमत को घेरने में मदद कर सकता है।
फुलानी जातीय समूह किस क्षेत्र से संबंधित है? Option A Africa, option B Madhya Asia, option C Europe, option D दक्षिण अमेरिका। इसका सही उत्तर है विकल्प ए अफ्रीका। बुर्किना फांसो के फुलानी लोगों को सैन्य और स्थानीय रक्षा मिलिशिया द्वारा तेज़ी से निशाना बनाया जा रहा है। फुलानी समूह के लोगों को पेउल या फुलबे कहा जाता है। यह मुख्य रूप से मुस्लिम लोग हैं जो अफ्रीका के कई हिस्सों में फैले हुए हैं, इसलिए विकल्प ए सही है। इनमें ज़्यादातर लोग पश्चिम अफ्रीका के चाड झील में, सॉरी, चाड झील से लेकर अटलांटिक तट तक निवास करते हैं। यह मुख्य रूप से नाइजीरिया, माली, गिनी, सेनेगल और नाइजर में केंद्रित हैं, लेकिन यह कई अन्य देशों में भी पाए जा सकते हैं। ये फुलानी भाषा बोलते हैं, जिसे नाइजर कांगो भाषा परिवार की अटलांटिक शाखा के भीतर वर्गीकृत किया गया है। इसमें अधिकांश पुरुष बहुविवाहित होते हैं। अभ्यास वीर गार्जियंस 2023 भारत और किस देश के बीच हो रहा है? Option A America, option B Singapore, option C Japan या ऑप्शन डी फ्रांस। तो आपका सही आंसर है ऑप्शन सी जापान। भारत और जापान के बीच प्रथम हवाई अभ्यास वीर गार्जियंस 2023 का आयोजन हो रहा है, इसीलिए विकल्प सी सही है। भारतीय वायुसेना आईएएफ और Japan air self defence force J A S D F 12 से 26 जनवरी 2023 तक जापान के हयाकुरी एयरबेस में पहला द्विपक्षीय हवाई अभ्यास कर रहे हैं। ऐसा पहली बार है कि भारतीय युवा सेना की महिला फाइटर पायलट विदेशी भूमि में हवाई युद्धाभ्यास के लिए भारतीय दल का हिस्सा है। इस संयुक्त वायु अभ्यास में भारतीय वायुसेना चार S U thirty M K I दो सी सेवेंटीन और एक I L seventy eight विमान शामिल हैं। इस अभ्यास को, इस अभ्यास का निर्णय 8 सितंबर 2022 को टोक्यो, जापान में आयोजित दूसरी टू प्लस टू मंत्री स्तरीय बैठक के दौरान लिया गया था। भारत के किस राज्य में इमोइनु इरत्पा त्योहार मनाया जाता है? A Sikkim, B Goa, C Assam, D Manipur. तो सही उत्तर है डी मणिपुर। हाल ही में मणिपुर में मेइती समुदाय द्वारा इमोइनु इरत्पा उत्सव मनाया गया, इसीलिए विकल्प डी सही है। इमोइनु इरत्पा उत्सव देवी इमोइनु अहोंगबी को समर्पित है। मेइती पौराणिक कथाओं में यह देवी गृहस्थी, रसोई, धन, शांति और समृद्धि से जुड़ी हुई है। यह त्योहार मेइती चंद्र महीने वांचिंग के बारहवें दिन मनाया जाता है। इसका मतलब है कि त्योहार ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार दिसंबर या जनवरी में पड़ता है। ग्लोबल इकोनॉमिक्स प्रॉस्पेक्ट्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? ऑप्शन ए विश्व बैंक, ऑप्शन बी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, ऑप्शन सी विश्व आर्थिक मंच, ऑप्शन डी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम। जिसका सही उत्तर है ऑप्शन ए विश्व बैंक।
हाल ही में विश्व बैंक ने ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट 2023 जारी की, इसलिए विकल्प ए सही है। इस रिपोर्ट में विश्व बैंक ने एक बार फिर भारतीय अर्थव्यवस्था में अपने विश्वास की पुष्टि की है। विश्व बैंक ने कहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था सात सबसे बड़े उभरते बाजारों और विकासशील अर्थव्यवस्थाओं में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था होगी। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स रिपोर्ट उभरते बाजारों एवं विकासशील अर्थव्यवस्थाओं पर विशेष ध्यान देने के साथ वैश्विक आर्थिक विकास और संभावनाओं की जांच करती है। विश्व बैंक द्वारा प्रकाशित अन्य महत्वपूर्ण रिपोर्ट है वैश्विक वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट, विश्व विकास report, poverty and shared prosperity. विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह एक वैधानिक निकाय है। इसके छह क्षेत्रीय केंद्र हैं। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, या फिर डी ना तो एक और ना ही दो दोनों। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में उच्च शिक्षा नियामक विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने विदेशी विश्वविद्यालयों को भारत में प्रवेश करने की अनुमति देने के लिए मसौदा नियम जारी किए। अब विदेशी विश्वविद्यालयों को भारतीय और विदेशी दोनों छात्रों के लिए शुल्क संरचना और प्रवेश मानदंड तय करने की पूर्ण स्वतंत्रता होगी। आपको बता दें कि भारत में शिक्षा की एक राष्ट्रीय प्रणाली तैयार करने का पहला प्रयास 1944 में सार्जेंट रिपोर्ट के साथ हुआ। इसने एक विश्वविद्यालय अनुदान समिति के गठन की सिफारिश की, जिसका गठन 1945 में अलीगढ़, बनारस और दिल्ली के तीन केंद्रीय विश्वविद्यालयों के काम की देखरेख के लिए किया गया था। उन्नीस में समिति को तत्कालीन सभी मौजूदा विश्वविद्यालयों से निपटने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। स्वतंत्रता के तुरंत बाद डॉक्टर एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता में 1948 में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना की गई। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग औपचारिक रूप से नवंबर 1956 में संसद के एक अधिनियम के माध्यम से एक वैधानिक निकाय के रूप में स्थापित किया गया था, इसीलिए कथन एक सही है। इस आयोग ने पुणे, हैदराबाद, कोलकाता, भोपाल, गुवाहाटी और बेंगलोर में छह क्षेत्रीय केंद्र स्थापित करने करके अपने संचालन का विकेंद्रीकरण किया है, इसीलिए कथन दो सही है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। भारत में बाघों की गणना कौन करता है? ऑप्शन ए भारतीय वन प्रबंधन संस्थान, ऑप्शन बी वन अनुसंधान संस्थान, option C wild life trust of India या फिर ऑप्शन डी भारतीय वन्यजीव संस्थान। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी भारतीय वन्यजीव संस्थान। हर चार साल में होने वाली बाघ जनगणना की रिपोर्ट इस साल जारी होगी। नवीनतम अखिल भारतीय बाघ अनुमान वर्ष 2022 में आयोजित किया गया था। राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकारी राज्य के वन विभागों और भारतीय वन्यजीव संस्थान के सहयोग से बाघों की गणना करता है, इसलिए विकल्प डी सही है। पहली बाघ जनगणना 2006 में और उसके बाद 2010, 2014, 2018 में की गई थी।
2018 की बाघ जनगणना के अनुसार भारत में कुल बाघों की आबादी दो हज़ार नौ सौ सड़सठ आंकी गई है। 2018 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में सर्वाधिक 526 बाघ हैं तो वहीं कर्नाटक में 524 बाघ हैं। मेक इन इंडिया पहल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इसे 2014 में लॉन्च किया गया था। दूसरा, यह चार स्तंभों पर आधारित है। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है? ऑप्शन ए विकल्प ए, ऑप्शन बी विकल्प दो, या फिर ऑप्शन सी एक और दो दोनों, या फिर ऑप्शन डी ना तो एक और ना ही दो दो। तो आपका सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेक इन इंडिया पहल के तहत भारतीय रेलवे कोच उत्पादन की सराहना की है। मेक इन इंडिया पहल की शुरुआत सितंबर 2014 में प्रधानमंत्री द्वारा की गई थी, इसीलिए कथन एक सही है। इस पहल का उद्देश्य भारत को एक वैश्विक डिजाइन और विनिर्माण केंद्र में बदलना है। यह चार स्तंभों पर आधारित है, जिन्हें न केवल विनिर्माण बल्कि अन्य क्षेत्रों में उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए पहचाना गया है, इसीलिए कथन दो सही है। यह पहल न्यू इंडिया की विकास गाथा में भाग लेने के लिए दुनिया भर के संभावित निवेशकों और भागीदारों के लिए एक खुला निमंत्रण है। इस प्रकार विकल्प सी सही है। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। आर्द्रभूमि और राज्य, तामपारा झील ओडिशा राज्य, यशवंत सागर मध्य प्रदेश, दीपोर बील सिक्किम। उपयुक्त में से कौन सा या से युग्म सुमेलित हैं? ऑप्शन ए केवल एक और दो, ऑप्शन बी केवल दो और तीन, ऑप्शन सी केवल एक और तीन, या फिर ऑप्शन डी एक दो और तीन तीनों। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए केवल एक और दो। हाल ही में असम के एकमात्र रामसर स्थल दीपोर बील में पक्षी सर्वेक्षण किया गया, इसीलिए युग्म तीन सुमेलित नहीं है। तामपारा झील और यशवंत सागर क्रमशः ओडिशा और मध्य प्रदेश राज्य में स्थित आर्द्रभूमि है, इसीलिए युग्म और एक और दो सही सुमेलित है। इस प्रकार विकल्प ए सही है। रामसर कन्वेंशन के अंतर्गत किसी भी आर्द्रभूमि को रामसर स्थल घोषित किया जाता है। इस कन्वेंशन पर 1971 में ईरान के रामसर शहर में हस्ताक्षर किए गए थे। भारत ने 1 फरवरी उन्नीस सौ बयासी को इस पर हस्ताक्षर किए। वर्तमान में रामसर स्थलों की सूची में भारत की 75 आर्द्रभूमि शामिल है। तमिलनाडु में सबसे ज्यादा रामसर साइट 14 है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश जिसमें 10 का स्थान है, उत्तर प्रदेश में 10 है। Thank you so much for watching. स्वस्थ रहें और अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।